अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome in this video. बात हो रही है अपॉर्चुनिटी सोर्सेज की और हम आपको आइडियाज़ दे रहे हैं कि आपको कितने डिफरेंट सोर्सेज से बिजनेस अपॉर्चुनिटी नज़र आ सकती है। अगेन ये इतनी लिमिटेड नहीं है जितनी हम टॉपिक पे बात कर रहे हैं, ये इससे कहीं ज़्यादा हो सकती हैं। हम सिर्फ आपसे कुछ आइडियाज़ शेयर कर रहे हैं। इससे पहली वाली वीडियो में हमने बात की थी कि आप अपने इर्द गिर्द के जितने भी इमर्जिंग ट्रेंड्स हैं उनको देखें, आपको बहुत बेहतरीन आइडियाज़ मिल जाएंगे। बहुत से लोग घरों में पकाना शुरू हो गए हैं because लोग बाहर से नहीं खाना चाहते, घर का पका खाना चाहते हैं। कुछ ऑर्गेनिक फार्मिंग में चले गए हैं, कुछ क्लीन एनर्जी की तरफ चले गए हैं, कुछ ऐसी प्रोडक्ट डेवलप कर, करने की कोशिश कर रहे हैं जो इन्वायरमेंटल फ्रेंडली हैं और कुछ अपनी वर्चुअल कम्युनिटीज़ बना चुके हैं। अब आ जाते हैं Demographics की तरफ और सोशल फोर्सेस की तरफ। Demographics बेसिकली क्या होते हैं? It's a statistical structure of any population. यानी किसी भी मुल्क में या किसी भी एक रीजन के अंदर आप ये देखते हैं कि लोगों की एज क्या है, लोगों की जेंडर क्या है, लोगों की परचेजिंग पावर क्या है, लोग कितना कमाते हैं, वहाँ पर इलीट और मिडल और लोअर क्लास की क्या परसेंटेजेस हैं, वेदर क्या है, और सबसे बड़ी बात अगेन एज लोगों की क्या है और क्या प्रेफरेंसेस हैं, ये सारी Demographics में आती हैं। डेमोग्राफिक के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो अभी हम बात कर रहे थे, एज। एजिंग बहुत बड़ा फैक्टर है। एजिंग आपको बेहतरीन बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ देता है। अच्छा, एजिंग के अंदर मुख्तलिफ लिटरेचर्स के अंदर लोगों ने मुख्तलिफ तरीके से इसको एक्सप्लेन किया हुआ है। जैसे कहा यह जाता है कि बेबी बूमर्स जो 1946 से 64 के दरमियान में पैदा हुए हैं, फिर जनरेशन एक्स आई जो 1965 से 1980s के दरमियान में हैं, आप शायद मिलेनियल्स हैं क्योंकि आप 1980s से 2000 के दरमियान में, इसकी रेंज मुख्तलिफ जगहों पर आपको मुख्तलिफ नज़र आएगी। कोई कहते हैं 1978 से 1999 तक, कुछ कहते हैं कि 1980 से लेकर 2000 तक के दरमियान में जो भी पैदा हुए हैं they are called millennials. और उसके बाद भी अब जितनी यंग जनरेशन आ रही है they are post millennials जो 2000 के बाद पैदा हुए हैं। है क्या ये चीज़? ऑब्वियसली आप एज के जिस हिस्से में हैं आपकी ज़रूरत भी उसके मुताबिक है। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं कि जी जापान के अंदर या चाइना के अंदर लोगों की लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत ज़्यादा है, लोग सत्तर अस्सी साल या नब्बे साल के बाद भी आराम से जीते हैं। अब प्रॉब्लम ये आ जाती है कि जितने भी लोग जो एजिंग की तरफ जा रहे हैं they need services, और जो नए मिलेनियल्स हैं ज़्यादातर वो वर्किंग कपल्स हैं, they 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 are not staying at home. So parents का ख्याल कौन रखेगा? पूरी नर्सिंग इंडस्ट्री उसके लिए डेवलप हो गई। लाइकवाइज जितने अब मिलेनियल्स हैं उनकी अपनी नीड्स हैं, उनकी ग्लोबल वैल्यूज़ हैं, उनकी नेटवर्किंग की नीड्स हैं। आ, हम इनकी करेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करेंगे, बल्कि कर ही लेते हैं तो बेहतर है। जैसे जिनको जनरेशन वाई के हम नाम दे रहे हैं, जिस तरह उन्होंने कहा कि इनकी बाइंग पावर बहुत अच्छी है because अब लड़के हों या लड़कियां हों सभी जॉब कर रहे हैं, so they have good buying powers, इनके पास जॉब अपॉर्चुनिटीज़ अच्छी है।
पढ़े लिखे हैं, इसीलिए कोई भी बिज़नेस जो कोई स्पेशल कॉज लेकर आता है उसकी प्रोडक्ट थोड़ी सी महंगी भी हो तो ख़रीदने के लिए तैयार भी हैं। इनकी अपनी कुछ शेयर्ड वैल्यूज़ हैं, ये बड़े सोशल मीडिया लवर्स हैं। कोई नई टेक्नोलॉजी आ जाए जल्दी अडॉप्ट कर लेते हैं, कोई नया ट्रेंड आ जाए जल्दी अडॉप्ट कर लेते हैं। जिस तरह आजकल आपने देखा होगा इंटरनेट पे बहुत से चैलेंजेस आते हैं और फिर पता चलता है कि पूरी की पूरी जो है वो इंटरनेट कम्युनिटी उन चैलेंजेस के पीछे पड़ गई और हर कोई इस चैलेंज को मीट करने की कोशिश कर रहा है। They are travellers, they are adventurous. So ये सारे करेक्टरिस्टिक्स बेसिकली आपको किसी ना किसी इंडस्ट्री डेवलपमेंट की तरफ लेके जा रहे हैं। Again, ageing is not an issue, the issue is कि उसकी वजह से आपके पास बहुत सी बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ आ जाती हैं। फिर उसके बाद एक और डेमोग्राफिक, अब वर्किंग कपल्स बहुत बढ़ गए हैं। सो जब वर्किंग कपल्स बढ़ गए हैं तो जहाँ पेरेंट्स की टेक केयर करनी है वहाँ बच्चों की भी टेक केयर करनी है। वर्किंग कपल्स हैं तो उनकी बाइंग पावर भी बेहतर हो गई हैं, वो बहुत जल्दी घर भी ख़रीदना चाहते हैं, इस्टेब्लिश भी होना चाहते हैं, उनकी नीड्स भी बहुत ज़्यादा हैं, they are brand conscious as well. So उनके भी करेक्टरिस्टिक्स आपके लिए बेहतरीन सोर्सेज ऑफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि आजकल बिजनेस में day care centers is a very growing industry. Single parenting का रुझान भी बहुत बढ़ गया है, वेरी अनफॉर्चुनेट डाइवोर्स रेशो बढ़ गया है और उसकी वजह से चूँकि सिंगल पेरेंटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है इसलिए आपने देखा होगा अगेन कि डे केयर की इंडस्ट्री जो है it's growing. और उसके अलावा भी बहुत सी ऐसी सर्विसेज के जिसमें आप बच्चों को इंगेज कर सकें, उनके लिए कोई ना कोई एक्टिविटी लेकर आ सकें, डिपेंडिंग अपॉन कि उनकी एज क्या है, ये इंडस्ट्री भी काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर रही है। आपका रीजन, आपके एथनिक ग्रुप्स, उनकी स्पेशल नीड्स बेहतरीन सोर्स हैं कि आप उनमें से कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी निकाल सकें। आजकल ग्लोबल वार्मिंग है, कोई ख़ास मुल्क, कोई ख़ास इलाका, उसमें गर्मी अगर हद से ज़्यादा बढ़ गई है, उसको किस तरह से मीट किया जा सकता है, बीट किया जा सकता है, you can have a good idea. और प्लस पाकिस्तान में अभी फ़िलहाल तो अर्बनाइजेशन की वजह से बहुत रुझान है कि छोटे इलाकों से आया जाए शहरों की तरफ, लेकिन बाहर के मुल्कों के अंदर तो चूँकि इमिग्रेशन इश्यूज़ भी हैं, डाइवर्सिटी बहुत बढ़ गई है। अब डाइवर्सिटी बढ़ने की वजह से भी आपकी नीड्स बहुत मुख्तलिफ हो सकती हैं। आपके पास मुस्लिम्स हैं, नॉन मुस्लिम्स हैं और इसके अलावा और भी तरह की डाइवर्सिटीज़ होती हैं। आपने उनको किस तरह से मैनेज करना है और अगर उनकी कोई ज़रूरत है उस डाइवर्स वर्क फोर्स की तो क्या आप उस ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं। डिजिटल सोर्सेज के बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि आपकी डिजिटल प्रेजेंस भी बड़ी ज़रूरी है। मिलेनियल्स अगेन हमने कहा था they had to be on the Facebook और Twitter, Instagram, WhatsApp, Pinterest, Snapchat, Viber, LinkedIn, ये उनकी ज़रूरतें हैं। They are taking selfies. अब सिर्फ उसकी उस डिजिटल प्रेजेंस की वजह से आपने देखा होगा इतने गैजेट्स बना लिए हैं लोगों ने कि जिसमें देखा यह जाता है कि आपकी डिजिटल प्रेजेंस सबसे बेहतरीन हो।
बाकायदा सर्विसेज आ गई हैं, बाकायदा कैमरे के साथ एडिशनल एक्सेसरीज आ गई हैं। ये सारी प्रोडक्ट्स डेवलप कहाँ से हो रही हैं? It's because of the social trends and the demographics. क्या आप इतनी तेज़ नज़र रखते हैं कि आप अपने इर्द गिर्द के जितनी भी Demographics हैं और जितने भी Social Trends हैं या जितने भी ट्रेंड्स जिनकी हमने पहले बात की थी उन पर नज़र रखे हुए हैं? अगर आप नज़र रखे हुए हैं तो आपको अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, because अब बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया जा रहा है नेटवर्क सोशल, ये डिजिटल नेटवर्क की वजह से कि उन्होंने शेयरिंग करनी है, नेटवर्किंग करनी है, वर्चुअल कम्युनिटीज़ हैं, they are become the opinion makers. क्या आपके पास कोई प्रोडक्ट या कोई ऐसी सर्विस है जो इन तमाम नीड्स को पूरा कर सके? See you in the next video, ताकि हम और सोर्सेज को डिस्कस कर सकें।